Arth Parkash देखने में तमाम भाइयों बहनों को डॉक्टर स्वास्तिक शर्मा का नमस्कार। प्यारे भाइयों बहनों, जैसे आपको पता है कि आज का दिन बहुत सेंसिटिव दिन है और आप अंदाज़ा लगा सकते हो पूरे वर्ल्ड की शक्ति अमेरिका के अंदर सबसे बड़े शक्तिशाली इंसान का चुनाव हो रहा है, यानी राष्ट्रपति का चुनाव। आज हम उसके बारे में बात बातचीत करेंगे कि राष्ट्रपति का चुनाव जो अमेरिका का राष्ट्रपति का चुनाव और हिंदुस्तान के राष्ट्रपति चुनाव में बहुत डिफरेंट है कार्यशैली इन दोनों की। तो हम इसके बारे में बातचीत करेंगे कि अमेरिका की मौजूदा स्थिति क्या है। अब हम सबसे पहले बात करें जो अमेरिका अमेरिका के अंदर टू पार्टी सिस्टम है। एक है रिपब्लिकन कंजर्वेटिव पार्टी, दूसरी है democratic liberal party. Republic republic conservative party के अंदर, इसके अंदर हम हम देखें कि डोनाल्ड ट्रंप जो इस वक्त राष्ट्रपति हैं, उन्हीं को ही दोबारा से इन्होंने राष्ट्रपति का चुनाव के लिए उम्मीदवार उतारा है। और इसके अंदर जो मेन उन्होंने फोकस रखे अपने पिछले टर्म के अंदर कि कम टैक्स, इमिग्रेशन पर प्रतिबंध और इसके अलावा हथियारों का अधिकार इन्होंने रखा है। और इस अगर हम इसकी पिछली हिस्ट्री देखे जाएं तो रिपब्लिकन कंजर्वेटिव पार्टी की इसके अंदर जो तगड़े लीडर थे उसके अंदर जॉर्ज बुश थे और रोनाल्ड रीगन और रिचर्ड निक्सन थे। और दूसरी तरफ डेमोक्रेटिक लिबरल पार्टी, इसके अंदर जॉय बाइडेन को इन्होंने अपना उम्मीदवार बनाया है। और इस इस पार्टी के बारे में बात करेंगे कि सिविल एविएशन के अंदर इसके इन्होंने अपने मुद्दे रखे, सिविल एविएशन के हथियारों पर प्रतिबंध, इमिग्रेशन पर प्रतिबंध और इसके अलावा जलवायु मुद्दों पर इन्होंने अपना फोकस रखा है। और हम आगे हम बात करेंगे कि अमेरिका का इलेक्शन और इंडिया के इलेक्शन में क्या फ़र्क है। यहाँ पर अगर देखा जाए तो इलेक्शन प्राइमरी और कोकस राज्यों के डेलीगेट्स जुलाई के आसपास होने वाले नेशनल कॉन्फ्रेंस में भाग लेते हैं। यहाँ डेलीगेट अपनी अपनी पार्टी के उम्मीदवारों का चयन करते हैं। अब हम बात करेंगे कि डेमोक्रेटिक पार्टी, डेमोक्रेटिक पार्टी के लिए जो चार हज़ार सात सौ तिरसठ में से तेईस दो हज़ार तीन सौ बयासी का समर्थन हासिल करना जरूरी होता है। उसी तरह से हम बात करें डेमोक्रेटिक लिबरल पार्टी के अंदर दो हज़ार चार सौ बहत्तर में से एक हज़ार दो सौ छत्तीस डेलीगेट का समर्थन करना होना जरूरी होता है। और इस समर्थन के बाद उम्मीदवार अपने अपने चुनाव प्रचार में लग जाते हैं। अब हम बात करेंगे इसके इसके बाद हम बात करते हैं अमेरिका के के राष्ट्रपति चुनाव की प्रक्रिया पूरे जोरों पर है। और हम इसके बाद इसमें प्राइमरी और इलेक्ट्रिकल, प्राइमरी वो प्रक्रिया होती है इलेक्शन की जिसके अंदर राजनीतिक दलों के उम्मीदवारों का चयन होता है और उसके बाद वो राज्यों के अंदर जाते हैं और इलेक्ट्रोल का चयन करते हैं। इलेक्ट्रोल में मतदाता अपने मत का प्रयोग करते हैं, राष्ट्रपति का चुनाव करते हैं। और अमेरिका के अंदर इस वक्त पचास राज्य हैं, पचास स्टेट हैं। पचास स्टेट के अंदर पाँच सौ अठत्तीस हाउस ऑफ रिपब्लिक के अंदर पाँच सौ अठतीस चाहिए और और सीनेट के हैं हाउस ऑफ रिपब्लिक तैंतीस परसेंट सीनेट। इस ये पहली बार है कि तैंतीस परसेंट सीनेट चुनाव के अंदर भा, भाग्य अपना भाग्य और किस्मत आजमा रहा है। और अगर हम पिछला इलेक्शन देखा जाए, पिछले इलेक्शन की बात करें तो तो उसके अंदर जो 2016 में इलेक्शन था उसमें 21 परसेंट वो पोस्ट पोस्ट जो है पोल पोलिंग हुई थी और जो 2016 में ट्रंप ने पाँच में से 306 का समर्थन हासिल किया था, यानी और उसके बाद हिलेरी क्लिंटन को 232 232 वोट मिले थे, यानी वोट वोटों के साथ देखा। अब ये नहीं, इसमें हम ये नहीं कह सकते कि अमेरिका के अंदर जिसको ज़्यादा वोट मिलेंगे वही ही निश्चित हो सकता है, लेकिन उम्मीदवारी का जो चयन होता है वो इलेक्टोरल वोट पर निर्भर करता है। अब हम बात करेंगे वहाँ पर राज्यों की स्थिति। वहाँ पर 50 राज्य हैं, 50 राज्यों में पाँच सौ अठतीस चुन कर आते हैं। हाउस रिपब्लिक के अंदर अब उसके आगे 24 करोड़ मतदाता अमेरिका के अंदर हैं टोटल, और जिनका चुनाव होगा। अब हम बात करेंगे इन दोनों की बातों की, डोनाल्ड ट्रंप और जो बाइडन की जो प्रेजेंट पोजीशन है। उस प्रेजेंट पोजीशन के अंदर अगर हम देखा जाए तो जो बाइडन डोनाल्ड ट्रंप से बाजी मारते हुए दिख रहे हैं। वो हम कैसे बाजी मारते दिख रहे हैं वो हम आपको बताते हैं। 24 करोड़ मतदाता है अमेरिका के अंदर और 50 राज्यों में ये चुनाव हो रहा है, और इसमें जो फैक्टर इफेक्ट करेंगे वो हम बताते हैं। वो एक, एक तो हम सबसे पहले फैक्टर है जो अमेरिका का है, वो है ये इलेक्शन कोविड महामारी के के बीच में आ रहा है, और कोविड का ही मुद्दा इन्होंने जो बाइडन ने अपनी जो डिस्कशन की थी डोनाल्ड ट्रंप के साथ सामुदायिक तौर पर उस उन्होंने उसमें मुद्दा बनाया कि जो कोविड है इसमें अमेरिका की आर्थिक अर्थव्यवस्था हिल हिल गई थी और अमेरिका ने बहुत कुछ इसमें गवाया है कोविड महामारी के अंदर। और इसके बीच में डोनाल्ड ट्रंप ने कोविड महामारी का जिम्मा टोटली पूर्ण रूप से चाइना के ऊपर डाल दिया है। और जो वोटिंग जो इफेक्ट होगा उस पर हम बात करेंगे कि मौजूदा स्थिति में क्या हो रहा है। एक तो मतदाता जो स्विंग है, स्विंग वोटिंग है, जो साइलेंट मतदाता है, वो अपनी वोट का प्रयोग किस तरफ करेंगे, इसका बहुत बड़ा एक प्रश्न है फ्यूचर के अंदर। दूसरा कि इंडियन वोट बैंक अमेरिका के अंदर, जैसे हम सब जानते हैं कि अमेरिका के अंदर इंडियन इंडियन लोगों का एक एक अलग से एक समुदाय है जो 16 स्टेट्स में इंडिया के लोग अमेरिकन आबादी से एक परसेंट ज़्यादा, यानी एक परसेंट ज़्यादा है। यानी हम ये कह सकते हैं कि राष्ट्रपति अमेरिका के राष्ट्रपति चुनाव के अंदर भारतीयों का बहुत बड़ा योगदान हो सकता है। और उसके अलावा और 16 सीटें हैं जो 16 स्टेट में, जो 16 सीटें हैं, जो 16 स्टेटों में वहाँ पर एक कांटे की टक्कर हो रही है। और ये वोट बैंक किधर जाएगा ये फ्यूचर के अंदर ये डिपेंड करता है। लेकिन हम मौजूदा स्थिति देखा जाए कि डोनाल्ड ट्रंप के हक में कैसे जा सकता है वोट बैंक, क्योंकि थोड़े देर पहले, पिछले दो, एक दो साल पहले नरेंद्र मोदी ने अमेरिका के अंदर प्रवासियों का प्रोग्राम किया था और उसके बाद डोनाल्ड ट्रंप इंडिया में भी आए थे। और ये सब बातें हो सकती हैं कि जो इंडियन वोट बैंक है वो डोनाल्ड ट्रंप की तरफ जा सके।
दूसरी बात है यहूदी वोट बैंक। अब हम आप बात करेंगे यहूदियों की। यहूदी अमेरिका के अंदर सबसे रिचेस्ट हैं, बिजनेसमैन हैं और इनका एक बहुत बहुत बड़ा एक समुदाय है और ये भी इम्पैक्ट कर सकता है। और पिछली बार इन्होंने जो सेवेंटी परसेंट वोट थी वो डोनाल्ड ट्रंप के अगेंस्ट दी थी। हम ये भी कह सकते हैं ये भी वोट बैंक क्या इस वक्त डोनाल्ड ट्रंप को वोट देगा कि नहीं देगा, ये फ्यूचर के अंदर डिपेंडेंट है। अब हम बात करेंगे अमेरिका की जो हिंदुस्तान, अगर अमेरिका के अंदर डोनाल्ड ट्रंप द्वारा से जीतते हैं तो हिंदुस्तान के लिए एक बहुत बड़ी पहल होगी, क्योंकि उन मोदी जी के और डोनाल्ड ट्रंप के रिश्ते जग जाहिर हैं कि बहुत अच्छे हैं। अगर जो बाइडन जीतते हैं तो उसके लिए जो मिनिस्ट्री ऑफ एक्सटर्नल अफेयर है उसको फिर दोबारा से एक कोशिश करनी पड़ेगी ताकि अमेरिका के साथ एक मधुर संबंध बनाए जा सकें। लेकिन अगर हम पिछली हिस्ट्री देखी जाए तो डेमोक्रेटिक लिबरल पार्टी की, तो उन्होंने हमेशा जब सत्ता में आए हैं तो उन्होंने बाकी देशों के साथ एक मधुर संबंध स्थापित किए हैं। ये आज का दिन अमेरिका के हिस्ट्री के अंदर बहुत सेंसिटिव दिन है और फ्यूचर के अंदर क्या होगा आज ये इलेक्शन है। और सबसे बड़ी बात है कि आज इलेक्शन होता है नवंबर के पहले मंगलवार, नवंबर के मंगलवार को इलेक्शन होता है और 20 जनवरी को व्हाइट हाउस में शपथ ग्रहण समारोह होता है। अब आज अमेरिका की जनता क्या फैसला लेगी ये फ्यूचर के अंदर डिपेंड है। लेकिन हम ये कह सकते हैं कि अमेरिका के राष्ट्रपति चुनने में भारतीयों का बहुत बड़ा योगदान होगा। ये मेरी डॉक्टर स्वास्तिक शर्मा की आज अमेरिका के जो इलेक्शन है, राष्ट्रपति इलेक्शन पे है, उस पर एक्सक्लूसिव रिपोर्ट।
ताज़ा अपडेट्स व बड़ी खबरों के लिए सब्सक्राइब करें Arth Parkash TV और बेल आइकन दबाना ना भूलें।